पंड़ी जी हमें ये बताईए कि मेश राशी वालों के लिए जो दुरलप सैयोग है शिव और शनी की कृपा अगर ऐसे में वो प्राप्त करना चाहते हैं तो कौन सावपाय अपना सकते हैं? देखिए मेश राशी के जाकों को बहुत अस्पश्ट बताना चाहूँगा कि मेश राशी के आप जातक हैं मंगल ग्रह से प्रभावित हैं आपके तरक्टी का यह समय है और काम में आ रही आपकी रुकाउटे दूर होंगी भूमी भूहन के मामनों में तेजी आएगी और बै जिस्चित रुख से आपके जीओन में सुक सम्रधी आएगी और सधियों का दान करें दवाईयों का दान करें और सधियां दान करना आज सूमत या मावश्या के दिन आपके लिए पर्म कल्यान कारी होंगी शिवजी के क्रिपा पाने के लिए जल में बूद और सहद मिला कर के शिव का एत्तिरी मंत्र का जब करते हुए शिवलिंग का अविशेक करें अगर शिव का एत्तिरी मंत्र नहीं पढ़ सकते हैं तो रूद्र शुक्त का पाठ करते हुए भगवान शिव का अविशेक करें अगर कोई मंत्र आपको नहीं आता है तो आप ओम नम्ह सिवाय करते भगवान सीव का अभिशेख करें निश्यत रूप से मनोकामना पूरी होगी शीव सनी दोनों की किरपा आपको प्राप्त होगी अभिशेख के बाद लाल चन्दन से तिलक करें शीवलिंग का और लाल चन्दन से एक सो आठ पत्ते बेलपत्र पर ओम नमः शिवा लिख करके बेलपत्र को भगवान सीव पर महा मृतुन्य मंत्र का जब करते हुए समर्पित करें अकाल मृतु और दुर्खटना का भै सदा सरवदा के लिए समाप्त हो जाएगा तो इस तरह से उपाय करके मेसरासी के जातक अपने जीवन को चैतन्य एवन सुपी बना सकते हैं